हेलो दोस्तों, Dekho Sikho Study में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों एक बहुत ही इमोशनल कमेंट आया था कि सर तीन साल से नौकरी की तैयारी कर रहा हूँ, कोई भी जॉब नहीं निकल रहा है। तो नौकरी की तैयारी कैसे करें, सरकारी नौकरी पाने का सबसे अच्छा तरीका क्या है, क्या गलती आपसे बार बार हो रही है, उसके बारे में मैं बात करूंगा दोस्तों। ठीक है, मैं यहां पर एक चीज कंफर्म करना चाहता हूं आप सभी लोगों को कि पहला जो नियम है कि एक जैसे जो आपकी परीक्षाएं हैं, मतलब जिसका पैटर्न लगभग सेम हो, जिसका जो है देखते हैं कि बहुत सारे बच्चे हैं कि सभी फॉर्म को फिलअप करते हैं, पुलिस का आया, कांस्टेबल का वो भी भरा, UP SI का आया वो भी भरा, लेखपाल का आया वो भी भरा, आपका मान लीजिए एसएससी जीडी आ गया वो भी भर दिया, एसएससी एमटीएस आ गया वो भी भर दिया, एसएससी का सीजीएल आ गया वो भी भर दिया, एसएससी का सीएचएसएल आ गया वो भी भर दिया, बैंक आ गया वो भी भर दिया, बैंक का कोई भी ग्रामीण बैंक आ गया वो भी भर दिया, पीओ का आ गया वो भी भर दिया। तो देखिए दोस्तों करना क्या है और उसकी तैयारी में क्या होता है कि आपका जो सिलेबस होता है, जो भी आपको जिस एग्जाम को आपको निकालना है उसका सब सिलेबस और सब कुछ मिक्स हो जाता है। क्या बात है दोस्तों, मैं आपको एकदम इंपॉर्टेंट बात एकदम बताने वाला हूं, समझने में बहुत ही थोड़ा सा फर्क है। बात यह है दोस्तों कि एक जैसे परीक्षाओं की तैयारी करें, बहुत बार आपने सुना भी होगा। तो इसका मतलब क्या है, मतलब जिसके जो है सिलेबस जिसका सेम हो, मतलब कि मान लीजिए आप वीडियो की तैयारी कर रहे हैं या यूपी में, यूपी की मैं बात कर रहा हूँ, UP triple S C VDO की, ठीक है, या फिर आप लेखपाल की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, या फिर आप UP Police की तैयारी कर रहे हैं, तो इनका जो सिलेबस है दोस्तों ये एकदम मिलता जुलता है। या इसमें आप UP SI नहीं जोड़ सकते क्योंकि UP SI में आप एक सेक्शन जो है आपका कॉन्स्टिट्यूशन का, मतलब उसमें जो आ जाता है आपका जो मूल विधि संविधान है वो सिर्फ अलग है, बाकी सब चीज़ें सेम है। थोड़ा हाई लेवल के क्वेश्चन आपसे पूछे जाते हैं, थोड़ा कॉम्प्लिकेटेड, थोड़े से आपके टफ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। लेकिन दोस्तों इसका मतलब यही है कि एक जैसा, मतलब जिसका पैटर्न मिलता जुलता हो उसकी तैयारी करें। और लगातार जैसे कि आप एक साल छः महीने पढ़, पहले जब पढ़ते थे, आठ में पढ़ते थे या सात में पढ़ते थे, नौ में, दस में या बारह में, तो कैसे पढ़ते थे आप? पूरा एक साल तैयारी करते थे उसी को लेकर कि मेरे को बारह पास करना है, मेरे को दस पास करना है, मेरे को आठ पास करना है, ठीक है, तो उसको लेकर और सत्तर परसेंट पाना है, अस्सी परसेंट, नब्बे परसेंट, कितना नंबर पाना है, इसके हिसाब से आप तैयारी करते थे। अब क्या होता है मैं बता रहा हूँ, फॉर आपने तैयारी किया UP Lekhpal का, ठीक है, आप जान रहे हैं कि एक साल बाद या दो साल, एक साल मान लीजिए कभी कभी डिले हो जाता है, तो छह महीने एक साल बाद एग्जाम होने वाला है, तो आप इसकी तैयारी कर रहे हैं। बीच में आया कोई, पीछे आपने एग्जाम कोई भर दिया है और बीच में आया, अब एक महीना दो महीना UP Lekhpal गया भाड़ में, आपने स्टार्ट कर दिया उसकी तैयारी, जो भी मतलब एग्जाम हो, मैं एसएससी सीजीएल ही ले ले रहा हूँ, ठीक है, ठीक है, तो सीजीएल ले लिया। अब सीजीएल के लेवल का आपकी तैयारी नहीं है, लेकिन आप सीजीएल को लेकर टारगेट लेकर चल रहे हैं और नहीं हुआ क्योंकि आपने तैयारी किया छः महीने तीन महीने लेखपाल का, ठीक है। अब आप चले गए सीजीएल पे, अब सबका सिलेबस पैटर्न अलग है, आप अपना दो महीने जो है आप उसमें बर्बाद कर दिए कि सीजीएल निकालूंगा, ये निकालूंगा, प्री मान लीजिए निकाल दिए, मेंस में आके फेल हो गए। तो आपका एम क्या है दोस्तों? आपका एम है नौकरी पाना, आपका एम है नौकरी पाना। तो एक जैसे जो पैटर्न हो, एक साल दो साल खुद को दीजिए, एक जैसे जो पैटर्न वाले एग्जाम हो इनकी तैयारी कीजिए और इन्हीं को आपको निकालना है। टारगेट वही लेके चलिए। अब फॉर्म कौन सा भरें कौन सा नहीं भरें, फॉर्म आप जैसे अभी भर रहे हैं सब वो वैसे भी आप जो भर ही रहे हैं, तो अभी भी आपको जो तैयारी भी करना है जैसे मैं बता रहा हूं उसके हिसाब से भी आपको एक फोकस करना है। कोई भी एक एग्जाम हो जिसको आपको निकालना ही है, ठीक है, जिसमें आपका इंटरेस्ट हो या जो भी हो आपको निकालना ही है, वो तो आप अपने को न्यूनतम वो समझते हैं कि हम वहां तक पहुंच सकते हैं, तो उसको आप टारगेट कीजिए दोस्तों, टारगेट कर लीजिए, कोई भी आपका एग्जाम हो उसको टारगेट कर लीजिए। अब बाकी जो आपके फॉर्म है उनका क्या करना है, तो एक से लेकर दो वीक से ज्यादा उनको समय मत दीजिए। दोस्तों देखिए गलती कहां पर हो जाती है वही मैं आपको फिर से बताने का प्रयास करूं। पैटर्न एक जैसे हो उनकी तैयारी कीजिए, एग्जाम दीजिए, बहुत ही अच्छा है आपके लिए। लेकिन जब यहां पर आप एक दो महीने किसी और एग्जाम का यहां भी भर दिया, फिर आगे वाला एक और एग्जाम है उसका भी भर दिया, सबका भर रहे हैं और भर दिया और सही तैयारी भी सबका मिक्स कर रहे हैं, तो मिक्स जो करते हैं उनका जानते हैं कहीं पे भी कुछ नहीं होता है, क्योंकि जो टारगेट बेस्ड लड़के होते हैं वो आपकी सीट को ले जाते हैं, ठीक है। यहाँ पे मैंने एक इंपॉर्टेंट बात लिखा है, हर तरफ भागने वाले को कुछ नहीं मिलता। जानते हैं दोस्तों जब आप टिकट के लाइन में लगे होंगे रेलवे के या कहीं पे भी, तो वहां पे आप जानते हैं कोई इस मान लीजिए तीन लाइन लगा है तो आप इसमें लगे हैं, फिर इसमें से भाग के गए, ये जल्दी चल रहा है इसमें, फिर इसमें गए, फिर भाग के लगा कि आपको कि अरे मैं यहाँ पे रहता तभी मैं सेलेक्ट हो गया, फिर आप भाग के इसमें आए। तो ऐसे ही है दोस्तों, जैसे कि बैंक का है, बैंक का आपका मतलब आईबीपीएस का एग्जाम, सबका पैटर्न जो है आईबीपीएस का अलग है एसएससी से, एसएससी का अलग है जो आपके स्टेट के एग्जाम होते हैं उनसे। तो दोस्तों आपको एक टारगेट लेके चलना है। मान लीजिए आपने वीडियो का टारगेट लेके चला, या आपने UP SI या आपने लेखपाल का टारगेट लेके चला, जो भी ठीक है, तो आप इसी को टारगेट लेके चलिए दोस्तों। इसी के सिलेबस को बार बार रिपीट करिए, बार बार करिए, बार बार क्वेश्चंस को करिए, कैसे क्वेश्चन आपके प्रीवियस ईयर में आए बार बार उसी के करिए, ठीक है। अब जो आपके बीच में कोई एग्जाम आता है तो उसको एक वीक या दो वीक दे दीजिए, अगर वो भी वीडियो के आसपास है, या मतलब ये वीडियो के जगह पे कोई भी आपका एग्जाम हो सकता है, UP Police Constable भी हो सकता है, तो इसके आसपास है तो इसी को टारगेट कीजिए जिसकी आपने छह महीने, दो महीने, तीन महीने तैयारी की है, इसको बस एक दो दिन पढ़ के या तीन दिन पढ़ के आप दे दीजिए। जरूरी नहीं है दोस्तों, अब इसमें अगर फोकस कर जाएंगे तो जो आपने छह महीने या तीन महीने, दो महीने तैयारी किया वो सब कुछ भूल जाता है, विश्वास माने या ना माने, डिस्टर्ब हो जाता है। अगर दूर है, मान लीजिए वीडियो का एग्जाम आपसे दूर है या आपका UP SI का एग्जाम जो है आपका दूर है, तो आप जो भी एग्जाम दे रहे हैं उसके लिए एक दो वीक तीन वीक आप निकाल सकते हैं, दो वीक से ज़्यादा मत निकालिएगा, ठीक है। क्योंकि अगर टार मतलब सिलेबस सेम है तो ज़्यादा आपको मेहनत नहीं करना पड़ेगा। सिलेबस मतलब कि जो पाठ्यक्रम है वो आपका सेम है तो ज़्यादा मेहनत नहीं करना पड़ेगा, पाठ्यक्रम में थोड़ा बहुत चेंज होगा तो आप अच्छे से अगर इसी की तैयारी कर रहे थे तो आपका मान लीजिए वीडियो में ही आप तैयारी कर एग्जाम देने वाले हैं तो UP SI वाले बच्चे बहुत ही आसानी से वीडियो को निकाल सकते हैं दोस्तों, ठीक है। तो मेरा कहने का मतलब ये था कि अगर आप आईएएस की तैयारी कर रहे हैं तो पीएससी जो है या स्टेट पीसीएस जिसको बोलते हैं, पीसीएस बोलते हैं बहुत सारे लोग, तो आप दोनों का सिलेबस लगभग सेम है। तो दोस्तों जो सिलेबस सेम वाले हैं उनको आप टारगेट करेंगे तो आपका एग्जाम जो है लगभग दोस्तों सेम होना चाहिए, एकदम सेम, किसी का भी पैटर्न या किसी का भी जो सिलेबस नहीं होता है, ठीक है। तो दोस्तों ये कुछ राज है, कुछ नियम है, इसके अनुसार अगर आप चलेंगे तो आपका जो टारगेट है, जो आपने टारगेट सेट किया, छोटा सा रेलवे ग्रुप डी सेट किया हो या कुछ भी आपने सेट किया हो, ग्रुप डी के कोई एग्जाम को या ग्रुप सी के कोई भी एग्जाम को आप निकाल सकते हैं बहुत ही आसानी से। एक टारगेट लेके छह महीने अगर आप चलें, प्रीवियस ईयर सेट्स लगाएं, प्रैक्टिस सेट्स लगाएं, वही बुक हैं, वही किताबें हैं, सभी लोग वही पढ़ते हैं, बस किसी ने टारगेट बना लिया, कोई इधर उधर किताबें खरीद रहा है और पलट रहा है, ठीक है, बस यही अंतर है दोस्तों। सबसे अच्छा तरीका है प्रीवियस ईयर के सेट्स लीजिए और खुद सोचिए कि आपको पेपर बनाना है। अगर आपको पेपर बनाना होगा दोस्तों तो आप क्या-क्या चूज करेंगे, और करंट अफेयर को उठा लीजिए और प्रीवियस ईयर के सेट्स को उठा लीजिए, और आप किस किस क्वेश्चन को रख रखेंगे, मतलब इस सेक्शन का आया तो इस सेक्शन से कौन सा क्वेश्चन आप उठाएंगे। तो उसी तरीके से जैसे आप पेपर बनाने के बारे में सोचते हैं, बनाने के बारे में, वैसे ही जो भी आपके पेपर सेट किए जाते हैं वैसे ही किए जाते हैं दोस्तों। तो बस आपको प्रीवियस ईयर सेट्स अच्छे से लगा जाने हैं और कैसे एग्जाम में अभी करंट अफेयर क्या चल रहा है, क्या क्या मुद्दे चल रहे हैं करंट अफेयर को, वैसे जीए में मतलब जीए का जो पोर्शन है उसको ध्यान दीजिए, मतलब कि 2011 का पूछा था या 2000 आ, आपका 15 का पूछा था, तो अब 2018-19 में या 19-20 में क्या आ सकता है, तो उसके हिसाब से अगर आप सोचेंगे तो आपका जो करंट अफेयर है वो आपका फंडा क्लियर हो जाए। करंट अफेयर को उसके हिसाब से पढ़ेंगे तो उस उस सेक्शन को आप क्लियर कर जाइए, मतलब कोई दर है, कोई बढ़ रहा है, घट रहा है, भारत की रैंकिंग क्या है, ये ऐसे चीज़ें, कौन कौन लोग बदले हैं, कौन कौन पोस्ट पे, मतलब जो भी ओहदे पे लोग आप बैठे हैं, मतलब आगे पीछे हुए हैं, कौन कहाँ पे राज्यपाल चेंज हुआ है, क्या चेंज हुआ है, ये सभी चीज़ें अगर ध्यान रखें दोस्तों। और आपका राज्य, राज्य बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोस्तों। जिस भी स्टेट का आप एग्जाम देने वाले दोस्तों, उस स्टेट के बारे में जनगणना से लेके हर एक चीज, क्षेत्र के बारे में, अगल बगल के आपका नृत्य से लेके संस्कृति से लेके सब कुछ रट जाइए। और जो लोग UP SI या UP Lekhpal या इस बार का वीडियो टारगेट लेके चल रहे हैं तो उनके लिए बहुत ही हेल्पफुल होने वाला है, या फिर UP Police Constable लेके चलने वाले हैं 2018-19 के लिए, तो उनके लिए ये चैनल Dekho Sikho Study बहुत ही हेल्पफुल होगा। आगे मैं इसी को प्रैक्टिस कराऊंगा। अभी तो RPF और आ, अभी जो लेके चलना है वो वीडियो को लेके चलना है, और उसके बाद RPF को, फिर UP SI को, ठीक है, फिर UP Police को लेके चलेंगे, ठीक है। जैसे जैसे एग्जाम होगा उसके हिसाब से सेट करेंगे, छः महीने उसको ही लेके चलेंगे, ठीक है।
मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं दोस्तों, देखिए कौन कौन से एग्जाम की तैयारी हम आगे करने वाले हैं। अगर आपने ये ये फॉर्म भरा है तो आपके लिए ये चैनल बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएगा। सबसे पहले वीडियो का एग्जाम आने वाला है जल्दी, ठीक है। इसके बाद पहले हम वीडियो को टारगेट लेके चलेंगे, कुछ ही दिन बाकी हैं। इसके बाद दोस्तों हम जो तैयारी करेंगे वो तैयारी करेंगे दोस्तों, वो करेंगे UP Police की, ठीक है। इसके बाद हम टारगेट लेके चलेंगे दोस्तों UP SI की, ठीक है। इसके बाद दोस्तों हम लेके चलेंगे लेखपाल की, ठीक है। तो ये हैं आपके टारगेट बेस्ड। बीच में दोस्तों देखिए वीडियो और इस UP Police के बीच में आपका RPF जैसे एग्जाम, जैसे कब जो है एग्जाम होने वाले, इसकी अनाउंसमेंट अभी ऑफिशियल नहीं हुई है। तो ऑफिशियल अगर हो जाएगी तो यहाँ पर हम RPF को लेके चलेंगे, RPF Constable एसआई को। तो यहाँ पे ये आ सकता है, अगर अनाउंस मान लीजिए और भी एग्जाम ये डिले होता है RPF वाला, तो RPF को बाद में रखेंगे जहां सेट करना होगा। तो पहले हम वीडियो को टारगेट लेके चलेंगे दोस्तों, आप सभी लोगों के लिए बता दे रहे हैं, पहले वीडियो को लेके चलेंगे, फिर RPF या UP Police जैसे भी आपका 2019 वाला आने वाला है तो उसके हिसाब से सेट करेंगे। तो सबसे पहले जो टारगेट हमारा वीडियो है, आप सभी लोग हमारे साथ जुड़े रहिए। तो आशा करते हैं दोस्तों हमारा वीडियो, हमारे प्रयास आपको पसंद आया होगा। तो अधिक से अधिक वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। साथ ही साथ अगर आपने इस यूट्यूब चैनल यानी कि Dekho Sikho Study को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे रेड का बटन है सब्सक्राइब और बगल में एक बेल आइकन है दोस्तों, Dekho Sikho Study को जो जो सब्सक्राइब कर लें, साथ साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे आने वाले सभी वीडियोस की अपडेट आपको मिलते रहे। जाते हैं वीडियो लाइक शेयर कर दीजिएगा। अपने सुझाव सजेशन इस वीडियो के बारे में क्या सोचते हैं नीचे कमेंट करके हमें जरूर जरूर बताएं। देखते रहिए Dekho Sikho Study, मिलते हैं वीडियो में, धन्यवाद।